हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं दो मेडिसिन्स के बारे में बात करने वाला हूं और ये दोनों ही मेडिसिन्स ओवर द काउंटर काफी बड़े पैमाने पे सेल होती है। और इन दोनों ही मेडिसिन्स में एक बात कॉमन है कि ये दोनों ही मेडिसिन्स पुरुषों के लिए है और सेक्सुअल वेलनेस के लिए सेल की जाती है। इसमें से एक है himalaya confido और दूसरा है himalaya speman. और इस मेडिसिन को लेकर कई बार हमसे व्यूअर्स पूछते हैं कि सर क्या इन दोनों ही मेडिसिन्स को एक बार मैं ले सकता हूं कि नहीं। तो इसीलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये दोनों ही मेडिसिन यानी कि himalaya confido और speman कब यूज करना चाहिए, इसके क्या मेजर इंग्रेडिएंट्स होते हैं और आप इस मेडिसिन को एक ही साथ ले सकते हैं कि नहीं, इन सभी टॉपिक्स पे इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पूरी इंफॉर्मेशन पाने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, himalaya confido और himalaya speman ये दोनों ही मेडिसिन हिमालय हर्बल के द्वारा निर्मित है। ये दोनों ही पूरी तरीके से आयुर्वेदिक और हर्बल फार्मूलेशन से निर्मित किया गया है और इसीलिए ये हमारे शरीर पर आयुर्वेदिक प्रिंसिपल्स के तहत ही असर करती है। और मैं आपको बता दूं कि हमारा शरीर सात धातुओं के आधार पर धारण होती है, जिसमें होता है रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। और ये तो यूट्यूब और इंटरनेट के माध्यम से आप सभी जानते ही होंगे कि हमारे शुक्र धातु को सेक्सुअल वेलनेस से कोरिलेट किया जाता है। और ऐसे में अगर हेल्दी वीर्य की बात करें तो इसको बनने के लिए लगभग 70 टू 75 डेज का वक्त लगता है। और मैं ये बात आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि काफी ज्यादा व्यूअर्स के ऐसे हमें मेल मिलते हैं, कमेंट्स में वो लिखते हैं कि हमने himalaya confido या speman या कई दूसरे मेडिसिन्स का यूज किया लेकिन हमें इसका कोई असर देखने को नहीं मिलता है। तो मैं आपको बताऊं कि himalaya confido या speman पूरी तरीके से आयुर्वेदिक है और ये मेडिसिन की कैटेगरी में आती है। और इस मेडिसिन का सेवन करके अगर कहीं से भी आपके दिमाग में वियाग्रा, मैनफोर्स की तरह रिजल्ट सोचकर इसको आप लेते हैं तो आपको confido नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो आपके शरीर के सेक्सुअल इश्यूज को पूरी तरीके से क्योर करता है। अब अगर हम himalaya confido के इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसको बनाने के लिए मेजर दो इंग्रेडिएंट्स मिलाए गए हैं, जिसमें है कपिकच्छु और गोक्षुरु। इसके अलावा इसमें और भी कई इंग्रेडिएंट्स मिले हुए हैं, जैसे कि शलभ मिश्री, कोकिलक्ष, वृद्ध दारू, जीवंती, सैलियम, सर्पगंधा और सुवर्णवंग। इसके अलावा himalaya confido में पाउडर फॉर्म में अश्वगंधा और कुछ दूसरे हर्ब्स भी मिलाकर निर्मित किया गया है। और ये सभी इंग्रेडिएंट्स ओवरऑल सेक्सुअल वेलनेस और सेक्सुअल हेल्थ के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। अब अगर हम बात करें कि himalaya confido को किन-किन तरह की प्रॉब्लम्स में यूज किया जाता है, तो मैं आपको बताऊं कि अगर आपने हस्त मैथुन से काफी ज्यादा नस में कमजोरी आ गई है तो इसमें इसका काफी अच्छा रिजल्ट मिलता है।
इसके अलावा अगर वीर्य के गाढ़ापन में कमी आई है, वीर्य में कमी आई है या फिर वीर्य के शुक्राणु में अगर कमी आ गई है तो ऐसे में himalaya confido वीर्य के गुणवत्ता और क्वांटिटी को बढ़ाने के साथ वीर्य में शुक्राणु की संख्या को भी बढ़ाता है। himalaya confido का सबसे अच्छा रिजल्ट वैसे पुरुषों में मिलता है जिनमें सेक्सुअल डिजायर की कमी आ गई है, लिबिडो काउंट में कमी आ गई है, यौन इच्छा नहीं होती है और सेक्स करने में डर होता है, तो ऐसे पुरुषों में इसका काफी अच्छा रिजल्ट मिलता है। इस मेडिसिन का सेवन करने से डर की वजह से होने वाले शीघ्र पतन में अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा himalaya confido का सेवन करने से सेक्स करने के बाद लिंग में आई कमजोरी या फिर इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के प्रॉब्लम को भी क्योर करने में असरदार होता है। और अब अगर हम बात करें himalaya speman की, तो ये भी हिमालय ड्रग कंपनी के द्वारा निर्मित है। और इसको लेकर काफी लोग पूछते हैं कि सर क्या मैं himalaya confido और himalaya speman एक ही साथ सेवन कर सकता हूं कि नहीं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि himalaya confido को बनाने के लिए जितने इंग्रेडिएंट्स मिलाए गए हैं वही इंग्रेडिएंट्स himalaya speman में भी मिला हुआ है, लेकिन इसमें बस एक फर्क है कि himalaya speman में himalaya confido के कंपेयर में सभी इंग्रेडिएंट्स लगभग दुगनी मात्रा में मिलाई गई है। तो ऐसे में अगर आप himalaya confido और speman का एक ही साथ सेवन करते हैं तो ये आपके शरीर के लिए ओवरडोज की श्रेणी में आएगा। इसका आपके शरीर पर कुछ नुकसान भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि आप में कॉन्स्टिपेशन हो सकती है, पेट के निचले हिस्से में दर्द या भारीपन लग सकता है। तो आपको कभी भी himalaya speman और confido एक ही साथ सेवन नहीं करना चाहिए। आप अपनी आयुर्वेदिक डॉक्टर के सलाह पे himalaya confido या फिर himalaya speman में से किसी एक मेडिसिन का सेवन कर सकते हैं। और जिन सेक्सुअल वेलनेस का अभी हमने डिस्कस किया, अगर इसमें से आप किसी प्रॉब्लम से ग्रसित हैं तो अच्छे रिजल्ट के लिए आपको ये मेडिसिन लगभग दो से ढाई महीने तक जरूर सेवन करना चाहिए। और अब अगर हम himalaya confido या फिर speman के डोजेस की बात करें तो इसका एक या दो टैबलेट दिन में दो बार यानी कि सुबह और शाम ठंडे पानी या दूध के साथ सेवन किया जा सकता है। बेहतर रिजल्ट के लिए आपको इन मेडिसिन का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। वैसे तो ये दोनों ही medicine over the counter easily available होती है, लेकिन अगर आप फिर भी इन मेडिसिन्स को ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो इसके लिए himalaya speman और himalaya confido दोनों ही मेडिसिन का परचेज लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो में बताई जानकारी आपको काफी अच्छी और इंफॉर्मेटिव लगी होगी। इसके अलावा अगर इस मेडिसिन के ऊपर या फिर अगर आपकी कोई और हेल्थ इशू है तो आप हमें वीडियो के नीचे comment बॉक्स में या फिर Instagram पे मैसेजेज करके बता सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक SHARE करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और बगल में बन रहे बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।